मैंने पिछली क्लास में कुछ डेफिनेशन वगरा लिखवाई दिया उनको देखो आप अना सबसे पहले यह क्या पढ़ रहे हैं मैंने पिछली क्लास में पढ़ा दिया कि पर्थवी जो है किसके तरह वैवार करेगी चुम्बक की तरह है और इसका रीजन भी मैंने आपको ब इसके डेफिनेशन यह हो जाएगी देखो दो परकार के याम्योतर होते हैं यह होगा कौन सा याम्योतर भोगोली की याम्योतर मैंने पिछली क्लास में बताया था माल लीजिए पर्थवी है और पर्थवी के यह बीचों बीच यह कौन सा पोल है नौर्थ पोल और यह कौन पहचा समझे looks like फृटी पासके आदा गलोब इदर अधा गलोब इदर समझ मैं और वह बीच impress रोगा तो वह किदर से पास होगाक सिस्साइब जो ऊत्रों इसको कएंगे बागलिक याम्योतर और जो चुम्बक के बीच अक्से से पास होता उसको कहते है चुम्बकिय यामीयथा तो मैंने आपको डेफिनिशन ने बताई कि Nevertheless २ ग οι याम्युत्र खौशी को क्या कहते हैं धिकपाद कौन तो मान लीजे यह तो क्ववन है अपना अरे यह तो क्वन है यह याम में उत्तरा अधिक भोगोटलिक में याम्यत फृड़ जयां कौंसा याम्यत सिसमें डार्याग्राम बनना पड़ेगा आपको उर मैं देखिए तर दूसरा तल बना रहे हुए आस टोड़ा शाज्रण करहा हुए मैं यहां से इसके shade को change कर रहा हूं ताकि आपको नजराए कि ये मैंने कोई दूसरा plane बनाया है, समझ मारा है, दूसरा plane हम दूसरे color से बना रहे हैं, इधर देखो, ये वाला color ले रहे हैं, दिखना है सबको, ये जो plane बनेगा ना दूसरा वाला, दिखरा है ये, किताब के दो पन्नो का ऐसे खोल दिया रहे हैं, अगर, समझ में आइबाद ये किताब का पन्ना हो गया एक और इसके ब radiator में दूसरे पन्ने को खोल दिया है, किताब का एक पन्ना जो गयाएगा वो तो घाएगा कौनसा यामियोतर, वो गोलिक यामे उतार क्योंकि वह वास्तविक उत्तर दक शेन दीव सासिक उजर रहा है और यह जो पेज ऐसे कुला हुआ है थोड़ाँ सा यह वह गया चुंबक ही है क्योंकि यहां पर जब चुंबक को लटका होगे तो वह ऐसे नहीं लटकेगा सीधा वह थोड़ा सा किसी कौन पर लटकेगा ऐसे टेड़ा अलका सा तो वो जिस कौन पर लटकेगा कौन से किस से कौन से वाले तल से भोगोलिक याम्योत्तर से उसी कौन को कहते हैं देख पाथ कौन अब आप मेरे कोई बताओ ये वाला कौन सा याम्योत्तर है यह है चुम्ब की याम्योत्तर कुछ समझ में आया चुम्ब की याम्योत्तर और चुम्ब की याम्योत्तर और भोगली की याम्योत्तर की बीच को कोण कोई क्या कहते है देख पात कौण यह जो नया बन रहा है तल देख रहा है इन दोनों तलों के बीच के कोण को क्या कहते हैं दिख पाथ कौण समझ में आरी गारी बाद नहीं आरी बाद समझ में पुल मिलाकर यह एंगल हो जाएगा अपना दिख पाथ कौण इसको किस से देनोट करेंगे डी से एंगल ओफ डिक्लिनेशन क्लियर हुआ यह हो गया अप नती एवं नमन कौण इनको तीनों को एक साथ पढ़ेंगे नती या फिर नती एवं के जगे यह लगाओ इसमें यह क्यों दोनों एक ही चीज है इसको यह भी बोल देते हैं नती कौण या नमन कौण नती अबलिक नमन कौण अब यह क्या है बही पर्थवी के उपर एक बार के लिए न पर्थवी को ऐसे कर दो और यह मालो आप यह कौन सा पोल है नौर्थ यह कौन है साथ यहां पर जो रह रहे होंगे न उनको चुंबक के छेतर नजर आएगा जो यहां पर जो लोग रह रहे हैं और मैंने आपको बताया था देखो नोर्थ वाले इस वाल और यह होता है जोग्रोफिक और यह होता है जोग्रोफिकल साउथ सोरी मैगनेटिक साउथ यह होता है मैगनेटिक नौर्थ और यह होता है जोग्रोफिकल साउथ समझ माया आपको याद होना चीए यहां चुंबक के छेतर रेखा यह एंटर कर रही थी और इधर से बाहर निकल रही थी याद है तो यह जब साउच से निकलेंगे ही तो यह घूम कर इधर ही तो आ रही होंगी बोलो हाया ना क्लियर है समझ मारा है कुछ पर्थ्वी के च्यारों और चुम्बा के छेतर पाया जाता क्लियर आप जो यहाँ पर रह रहा होगा कोई उसके पास अगर उसको चुम्बा के छेतर की दिसा पता करनी है पर्थ्वी के चुम्बा के छेतर की तो उस जगह से गुजरने वाली चुम्बा के छेतर रेखा पर क्या बना देगा वो इस पर चुम्बा के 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 चुम्ब करेंगे इसे चुम्बा क्या छेतर ओफ आर्थ पर्थवी का चुम्बा के छेतर अब इसको द्यान से देखो आप ये 36 है सीधी पर ये वाली लाइन को 36 बोलते है 36 पर्थवी पर कोई खड़ा होगा तो पर्थवी के समाना अंतर जो लाइन होती हो क्या होगी 36 और उर्द्वा दर बिल्कुल यह उपर हो जाएगा ऐसे ठीक है अब आप इसके दो गटक कर सकते हो देखो ज्यान से ये चुम्बा के छेतर यहां था ये चुम्बा के छेतर एक् इस साइड भी गटक किया जा सकता है इस साइड और इसका एक गटक किया जा सकता है नीचे की तरफ समझ मारा कुछ तो पर्थवी के चुम्बा के छेतर के कितने गटक होते हैं दो होरिजन्टल गटक जिसको कहेंगे 36 गटक जो पर्थवी पर कोई खड़ा है ऐसे सीधा जो भी गटक है तो पर्थवी पर खड़े हुए के साफसे तो सीधा तो यह है तो यह गटक आ जाएग है इसको बोलेंगे पर्थवी के चुम्बा के चेतर का essaension component, घोजन्टल मतलब 36 और इस घटक को बोल देंगेcrireर्थवी के चुम्बा के चेतर का वर्थिकल का वतिकल कंपोनेंट जिसको कह देंगे Virty वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ बी समझ में आया वर्टिकल का मतलब उर्द्वादर और एक चीज और है यह उपर की तरफ नहीं होगा उर्द्वादर नीचे क्यों होगा क्योंकि जब इसके टुकडे करोगे तो एक टुकडा इधर आएगा लेकिन दूसरा टुकडा नीचे की त जगह कही नीचे यह डिपेंड करता है आप कौन सी जगह पर है अब देखो आप यह वाला कोण कहलाता है हीटा इस कोण को कहते है नतिया नमनपोर तो समझ माया अब यह कोण पता है अब एक चीज और याद रख लीजिए पर्थवी की सतय पर जब भी सोतंतरता पूर हो का आप चुमबक को लटका होगे तो वो चुमबक उसी दिसा में जाकर के ठहरेगा जिस दिसा में वास्तों में कौन सा छित्र है पर्थवी का चुमबक के छित्र है समझ मारी बात मैंने आपको पिछली किलास में भी बताया था कि यह एक समान चुमबक के छित्र है और इसमें नौर्थ पॉल है चुम्बक का इसको आप मीन पोजीशन से गुमा करके छोड़ दो वो रुकेगा कहा जाकर ये इस थाई सामें में रुकेगा कहा जाकर इस थाई सामें में यानि ये ऐसा तो रुकने वाला नहीं है ये रुकेगा इधर ही जाकर ऐसे ही बोलो हाक न तो चुम का उत्री दुरू उदर जा कर गे थहरता है जिस दिसामें वहां पर कौन है चुमब好的 hour's Together समझ माया अब आगर आप यहां पर लटका दो पिंद कि स्वी को लटका दो पर्थवी पर पर्थवी पर चुमब के सुई को लटका देते हैं मैं क्या करता हूं मैं क्या करता हूं द्यान से देखो यह थोड़ी सी जगह में खाली कर रहा हूं मैं क्या लटका हूंगा चुम्ब के सुई लटका हूंगा और यह लाइन ने समझ में आ गई आपको यह सब क्या है यह आपर चुम्ब के सुई तो एक ही बात है इसका एक तो पोल होगा नौर्थ पोल दूसरा पोल होगा साउथ पोल किलियर है अब मैं इसको यहां लटका हूंगा ऐसे तो यह ऐसे लटकेगी क्या मेरे को तो यह बता हूँ क्या सही लटक रही है क्या यह यह नौर्थ और यह साउथ क्या यह नौर्थ की क्षेत्र की तरफ समझ माय को चुछ और पर्थवी का चुम्बक के च्षेत्र ओरिजन्टल भी नहीं है वर्टिकल भी नहीं है वो तो इधर है तो यह इधर यहां नीची है तो यह चैटीज में नहीं ठेहरेगी ऐसे कि समझ मारा है चुम्बक तो आपने लटका है बिल्कुत सीधा लेकिन यह ऐसे नहीं ठेहरेगा आगे से जुकेगा किस की तरफ जुकेगा पर्थवी के चुम्बक यह चेत्र की तरफ क्योंकि चुम्बक हमेशे उधर ही जाकर करके रोगता है जिदर चुम्बक के चेत्र का टोटल चुमबक ये छहतर होता हैं, हाना उसका उत्री दुरू, तो होगा क्या ये ऐसा ही नहीं रूपने वाले, ये चुमबक ये सुई देखो कैसी बनेगी, ये चुमबक ये सुई बनेगी, मैं इसको नीचे की तरह बनाओंगा, फिर बाद में सिफ्ट करके, ये चुमबक मेरे को तो ये लाइन मैच करवानी है, क्योंकि मैंने ये लाइन मैच करवानी मिला, समझ महा रहा है, तो मैंने ये लाइन मैच करवानी है, ठीक है, समझ महा ही बात, ये कौन था, ये कौन था, 36 कंपोनेंट, और ये कौन था, वर्टिकल गटक, और ये एंगल जो आएगा, यही थीटा के लाएगा अब इसके definition कैसे देंगे जब भी स्वतंतरता पूरवक्त किसी चुम्बके सुई को लटकाया जाता है तो चुम्बके सुई के उत्री धुरूद वारा 36 के साथ बनाया गया कोण 36 तो यह रहा चुम्बके सुई ऐसी नहीं होती चुम्बके सुई तो ऐसे जाएगी तो चुम्बके सुई का जो कितना कौन बना रही है 36 के साथ उसी को कहते हैं नतिया नमन कौन तुछ समझ में है अब डाइग्राम में यह सब बनाने की जरूत ने पड़ती है दो लाइने बनाते है जो डाइग्राम अपने को बनाना है चुम्बक के सुई देखो यह है पर्थवी का कौन सा गटक भी एच यह है वीवी और यह है इनका टोटल कुछ समझ में रहा है और यहां लटकाएंगे किसको चुम्बक के सुई को चुम्ब के सुई को लटका दिया ये रही चुम्ब के सुई चीक और ये चुम्ब के सुई का कौन सा दुरू ये तो जब भी सुतनतरता पूरो किसी चुम्ब के सुई को लटका जाएगा तो चुम्ब के सुई के दुआरा 36 के साथ बनाया गया कौन ही कहलाता है नतिय नमन पौन definition लिखेंगे आगे समझ माय कुछ clear है अब आपको देखना है पर्थवी के चुंबा के छेतर के गटक हो गई कितने दो पर्थवी के चुंबा के छेतर के दो गटक करेंगे वास्तों में पर्थवी के चुंबा के बोलो हाया ना इसका नीचे की तरफ गटक लेते हैं बीवी और ये होता है बीएज बीएज कौन है पर्थवी के चुम्बकिय छेतर का 36 गटक तो यहां लिखेंगे पर्थवी के चुम्बकिय छेतर का 36 गटक समझ माया और बीवी के मतलब लिखेंगे पर्थवी के चुम्बकिय छेतर का और दुवाधर गटक क्लियर हूई बात मेरा परसन आपसे यह है कि बी एज किसके बराबर हो इसका इदर का टक करो तो भोलो कोस ठीटा आएगा साइन ठीटा कोस ठीटा इसका इदर का टक करो साइन ठीटा तो मैं ऐसा नहीं लिख सकता क्या चलो Batman यहीं लिख रहें मैं लिख रहा हूँ बी एच जो होगा वो बी ए कॉस थीटा के बराबर होगा बी का उधर गटक कॉस थीटा बी का इधर गटक साइन थीटा और यह मैं लिख सकता बी वी बराबर पी साइन थीटा होगा बोलो हाया ना समीगन नमबर एक समीगन नमबर दो समझ भाया समीगण एक और दो का वरक करके जोडने पर एक और दो का वरक करके जोड एक और दो का वरक करके जोड देंगे बी एच का स्क्वायर बी वी का स्क्वायर प्लस पी का स्क्वायर और बाहर आ जायाएगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस cos square theta equals to तो मेरे पास यह 1 हो गया, मेरे पास बच गया B और B की value आ जाएगी under root of bh square plus bv square तो अगर आपको किसी स्थान पर पर्थवी के चुमबगे चेतर के दो गटक दे दे bh और bv तो वहाँ पर total चुमबगे चेतर निकाल सकते हो आप किसका पर्थवी का और वह जाएगा b e पराबर bh bh के square और bv के square समझ में आया यह 10 theta बताओ मेरे को इसमें 10 theta यह कोण है यह कोण है भाई bv यह कोण है bv 10 theta पराबर लंब बते आदार लंब मतलब bv upon bh ठीक है theta बराबर आजाएगा 10 inverse bv upon bh अगर आपको किसी इस्थान पर bv दे दे और bh दे दे आप उस इस्थान पर नती कोण ग्यात कर सकते हैं बोलो यह कौन था नती कोण था समझ मैं यह आपका हो गया नती एवं नमन कौन दिखपात कौन पर्थवी के छुम्ब के छेत्र का 36 घटक उर्द्वादर घटक पर्थवी का कुल चुम्ब के छेत्र सारी चीजे हो गई क्लियर है पर्षण करोगे तो आपको जरुत पड़ेगी कि सर पर्षणों में एकाज पर्षण एक्सरसाइज में दे रखे होंगे पर्षण जब भी आप करोगे तो उपर की तरफ माल लेंगे नौर्थ नीचे की तरफ माल लेंगे साउथ और परत्वी के चुम्बा के चृतर से संबंदित कोई परसन हो तो परत्वी का चुम्बा के चृतर मान लेंगे सदय शाउथ से नौट के तरह सर ये कैसे अपनी मरजी से बता रहे हो क्या ये कैसे थोड़ देर पहले दुख ये डायग्राम याद है ठीक है यह कौन सी लाइन है यह कौन सा नौर्थ होता है एन जी एस जी ठीक है एन्नेम एसेम एन्नेम से बल रेखाएं अंदर जाते है इससे बल रेखाएं बार नौर्थ ठीक है तो चुम्बकिया छेतर रेखाएं साउथ से मुड करके तो साउथ से चल करके जब भी कोई परसंद करोगे तो यह तो बनाओगे नहीं बार बार समझ मा रहा है कागस पे एक डाइगराम बनाएंगे और सीधा लिखेंगे लाइन नीचे साउथ है उपर नौर्थ है और चुम्बकिया छेतर रेखाएं साउथ से किदर जा रही है ठीक है उदासीन बिंदो से रिलेटेड एक छोटा सा पॉइंट है एकसरसाइज में पीछे एक परसन मिल जायागा जो उदासीन बिंदों से संबंदित परसन है ठीक है अब यह जो मैंने बना रखा यह पर्त्वी की सत्यक के उपर बनाया है मैंने कहीं भी क्लियर है कुछ समझ में आ रहा है पर्त्वी की सत्यक के उपर अब द्यान से देखो उदासीन बिंदों किसको कहते हैं पर्त्वी की सत्यक के उपर या उसके आसपास वह बिंदों जहांपर नैट चुमबक के छेतर जीरो हो जाए उस बिंदों को कहेंगे उदासीन बिंदो यह कैसे होगा पर्धवी की सतय पर चुम्बक को लटकाने से उसके आस पास उदासीन बिन्दू मिलते हैं अब वो कैसे मिलेंगे द्यान से देखो मैंने पर्धवी की सतय पर एक चुम्बक रख दिया और मैंने ऐसे रख दिया बिल्कुल और मैं कह रहा हूं ये नौर्थ है ये साउत है, ऐसे रखा हूँ अभी, अब आपको हो, सर रुखेगा कैसे, मान रखा हमने की ऐसे रुखा हूँ आई है, अना, और, अब मेरे को एक बाद बताओ, आइन के कारण चुम्बा के छेतर की दिसा किदर होगी, मतलब, इसके अक्स में चुम्बा के छेतर की दिसा कारण नई एन और एस इसके केंदर से आर दूरी पर इस्तित किसी बिंदू अक्स पर बिंदू पर चुम्बक के छेतर की दिसा बार की ओर एन के कारण भार होती है ऐसे जाद है और यह वाली जादा होती है यह वाली कम होती है तो जो परिणामी बसती है वो यह वाली बसती है clear, तो इसके काँ चुमबद के काँ चुमब दू किधर आएगा? नीचे की ओर जबकी पर्थ्वी का चुमबक के चुमबद के च्ँआ किधर रें? अब आप खुछ सोचिए एक चुम्बग के छेतर नीचे की तरफ है, दूसरा चुम्बग के छेतर उपर की तरफ है, और अगर ये उपर की तरफ जो जा रहा है, इसका परिमान और इसका परिमान बराबर हो जाए, इस जगह पर, तो ये जीरो जाएंगे, ठीक है, तो कई बा का भी चुम्बा किया छेतर और पर्थवी का चुम्बा किया छेतर दोनों का परिमान बराबर हो जाए और दिसावी प्रीत हो जाए तो उस जगह पर चुम्बा किया छेतर हो जाएगा नैट जीरो और उस बिंदू को कहेंगे अब आप मेरे को एक बात बताओ कि ये इस्तिती है इसमें आपको उदासीन बिंदू किदर मिलने की संभावना है ओपर की और नीचे की और कि नीचे की और समझ मैं क्योंकि नीचे की और देखो नीचे की और यह बिंदू सेलेक्ट करो इस बिंदू पर चुम्बक के कारण तो होगा नीचे की और लेकिन इस बिंदू पर पर पर्थवी के कारण होगा ऊपर की और तो यहां पर जीरो हो सकता है और ये बराबर हो भी जाएगा तो इस जगह पर अपने को क्या मिल जाएगा उदासी बिन्दू इधर हो जाएगा क्या कभी हो जाएंगे इसकी चुम्बग ये छेतर रेखा हैं देखो एस के अंदर प्रवेस कर रही होंगी असे कि यह आपर तो फिर भी एक डायर्ट नीचे एक लाइन ऊपर तो दासी बिन्दू अपने को यहां भी जब आइसे रखा जाएगा तो यह मिलेगा यहां तो यहां मिलेगा है ठीक है उदासीन बिंदू यहां नहीं मिलेगा साइड में देखना कभी भी मैंने चुम्बक के लिए उदासीन मैंने चुम्बक के लिए बताया था आपको एक बार देखो चुम्बक के लिए निरक्स पर चुम्बक किया छित्र कैसे निकालते N, S निरक्स के लिए देखो N से बाहर की ओर S के अंदर की ओर और ये एंगल अगर थीटा है ये लाइन बनाएंगे बोले ये भी कितना थीटा इनका गटक आता था कोस थीटा ये उपर वाला नीचे वाले को आड़ देता था केवल इधर ही चुम्बक के छेत्र बचता था परिनामी चुम्बक के छेत्र याद है तो जब चुम्बक के निरक्स पर जाओगे तो परिनामी चुम्बक के छेत्र इस तरफ बचेगा अब उशी डाइगराम में वापस आजाओ ये रा चुम्बक मेरे को इस बिंदू पर चुम्बक के छेत्र की ती सा बताईए चुम्बक के कारण तो ये नौर्थ ये साउथ तो इधर ये वाला डागराम तो रहे है और ये किसके कारण चुम्बक के छेत्र है पर तुम्बक की निरक्स पर क्या नहीं मिलेगा उदासीन बिंदू इस लाइन पर कहीं भी उदासीन बिंदू यहाँ यहाँ कहीं भी उदासीन बिंदू नहीं इदर मिलेगा उदासीन बिंदू मिलेगा केवल अक्स पर इसको कहते हैं क्या हो कौन सा बिंदू समझ में आगया यह सब यह आपका उदासीन मिंदू हो गया यह सारी चीजे हो गई एक लाइन जो रह गई आप वो देखो पहले नती एवं नमन कोण के अंदर देखो आप यह देखो द्यान से अब आप जैसे जैसे किस की तरफ जाओगे दुर्वों की तरफ सबसे पहले दे पूत्री गोलार्द नीचे होता है दक्षनी गोलार्द यह वाली लाइन भूमद्य रिखा होती है वैसे तो लेकिन मैंने इसको 90 डिगरी रोटेट कर दिया है और 90 डिगरी रोटेट करने के बाद में यह ऐसा हो गया है और यह है नौर्थ जोग्राफिकल और यह है साउथ जोग्राफिकल ठीक है और आप यहां पर चुम्बक को लटका रहे हैं बिल्कुल अब यह कौन से रेखा होगी भूमद्य रेखा पर जब आप खड़े हो करके बिल्कुल इसके ऊपर चुम्बक को लटका होगे तो आप द्यान से देखिए चुम्बक से दोनों दुरू बराबर बराबर दूरी पर है हैंग नहीं है अरे ये वाला मैगनेटिक और ये दोनों यहां है ये रह ये रह तो लगबक कितने बराबर बराबर दूरी पर होंगे ये तो ये बिल्कुल सीधा पाया जाता है भूमद रेखा पर ये जो सुम्बक ये सुई है ये बिल्कुल कैसी रहती है सीधी तो इस जगह पर नतिया नमन कौन कितना होगा итьсяan ि देखो यह 6 transfer heaven किइस जगे पर यह ऐसी हैं जगेपर ही यह सी रहती है बिल्कुल ऐसे है तो यह यह कोई कोण बनाए में सीध्य हो गई है तो यह याद रखो भूमत लेखा पर नती एवं नमन कौन चीरो डिगरी हो लगा कुछ समझ में आ रहा है ये आगे लिखवाऊंगा मैं अब आप दीरे-दीरे किदर आजाओ दीरे-दीरे जो है आप इस सुम्बक के सुई को ले करके दुरू की तरफ आजाओ किस की तरफ आजाओ दुरू की तरफ तो मैं दुरू की तरफ बढ़ रहा हूँ द्यान से देखो ये कौन सा सिरा होगा ये कौन सा सिरा होगा साउध कलियर है जैसे जैसे आप नोर्थ पोल की तरफ आ रहे होगे ये चुम्बक के सुई बिल्कुल वर्टिकल हो जाएगी ऐसी उर्द्वादर अब इसमें थोड़ा सा देखो वह है मतलब वास्त्विक्ता में जिदर आप ये मैगनेटिक नोर्थ लिखते हो न एनन वहाँ वास्तों में साउथ पोल होता है चुम्बक का वहाँ वास्तों में पर्त्वी का कौन सा पोल होता है है AD54 इसको अधैन कि उसको कि उसको नहीं लिखते हमारा चुम्बक जिदर जाकर रुंबक का उत्री दूरु हम तो उसी कोता में है उत्री दूरु उसकी अदि आप खुद सोचिये अजी खुद सोचिये चुम्ब को सुतंतर का पूरोग लटका दिया यह नॉर्थ पोल इर यह साउथ पोल है और यह नीचे पर्थवी है ठीक है आप इधर कौन खीचेगा तभी रूके गाए इधर साउथ होगा तभी तो यह खीचेगा इसको रोक चुंबक का सॉथ पॉल जिदर रुखेगा वो शूथ दुरू लटकाने पर किसीुम्बक को सुतंतरता पूरोग लटकाने पर चुंबक का धक्षणी दुरू जिस दीसामे रुखेगा रूट्वी और चुंबक को protagonist नोप लटकाने पर पर दे रखा है कौन सा दुरू है यह अगर इधर साउथ यह देखो यह चुम्बक का साउथ पोल यह नौर्थ पोल वास्त्विक्ता में कौन होता यहां नौर्थ क्योंकि नौर्थ ही तो साउथ को खीच सकता है तभी तो रुकेगा यह यहां समझ भाया लेकिन इसको एन नहीं लिखते हैं इसको एस लिखते हैं क्यों क्योंकि हम लटकाएंगे चुम्बक और हमारे चुम्बक का दक्षनी दुरूजी जर जाकर रुकेगा तो हमन आप जो ओरिजिनलिटी को है ना उसको द्यान में रखो एक बार इधर कौन है चुम्बक का कौन सा दुरू नौर्थ और यहां नोर्थ नहीं वास्तू में कौन है अब जैसे जैसे आप इस चुम्बक के सुई को लाल टैन को लटका कर किदर ले जा रहे वहाँ पर दुर्वो इसकी नोर्थ से दूरी कम होती जा रही है सोरी बढ़ती जा रही है अरे जब इदर आ जाओगे तो यह तो बहुत दूर चला गया इससे तो इसके द्वारा लगने वाला बल कम हो जाता है याद है जितनी ज्यादा दूरी उतना कम बल यह वाला बल तो कम होने लग जाता है तो ये वाला बल अब देखो आप कोई चीज पहले सीधी थी एक बल दी ला पड़ गया तो इधर जुखेगी नहीं समझ माया और नहीं है वाइस बूमादे रेखा पर खड़े हो जाओगे तो दोनों बराबर रहेंगे नोर्थ भी साउथ भी और दोनों बिल्गू सीधे रह रहा है दूर होता जा रहा है तो इसका करशन कम होता जा रहा है और इसका करशन बढ़ता जा रहा है तो यह खीचना शुरू कर देता है और जो चीज पहले सीधी थी थी ना अब यह खीचना शुरू कर देता है यह डीला पड़ गया तो यह वाला जो शिरा ये तो ऊपर उ तो अब मेरा प्रस्व अब से सिर्फ इतना है कि दुर्वों पर नतीय नमक्न कर राभा है तमय तदूर्वों पर नतीय नमन को रचाये है समंझ माए यह नहीं तो यह तद्रड को यह 36 गटक है , यह 36 गटक से सूहे तो बिल्कुछ सीधी अब इतो पर तो ये कितना कोण बना गई? दो चीज़ा याद करेंगे बूमादेरेखा पर नती और नमन कोण कितना होता है? 0 डिगरी ये बड़ा मैंने पिक्च्चुरिय कली बता दिया आपको मैंने मैंने जितनी कोशिस में कर सकता था समझाने के लिए मैंने समझा दी फिर भी कुछ लोग ऐसे होंगे अपवाद सुरू कि जिनको समझ में नहीं आया होगा और उनकी सुविदा के लिए एक बार और बता देंगे लेकिन मुझे लगता है कि यह आपको समझ में आगया अब इन लाइनों को लिखना सुरू करो आप ठीक है फटा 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 अरे स चुम्ब कत्व से संबंधित महत्वपूर्ण रासियां पहला लिख लो पहला पॉइंट आ जाता है इसके अंदर चुम्ब कंति वरता चुम्ब कंति वरता क्या होती है द्यान से देखो जब भी किसी पदार्थ को हम चुम्ब की चेतर में रखेंगे तो पहले देखो आपको एक चीज पता रहनी चीए पदार्थ के अंदर देखो इसमें वो पाया जाता है आपको मैंने बताया था परिकर्मी इलेक्ट्रोन का चुम्ब की आगून होता है और एक फोर्मूला निकाए ईवी आर बटे दो पिछले चेप्टर में था परिकर्मी इलेक्ट्रोन का एक चुम्ब क्या गून होता है किसी भी पदार्थ में इलेक्ट्रोन्स होते हैं इलेक्ट्रोन्स चक्रन लगाएंगे परिमानू की बात कर रहा हूँ मैं तो सीधा परिमानू में माल लीजे युग मीत इलेक्ट्रोन नहीं है और अकेला इलेक्ट्रोन है ये उसका है नाबिक नाबिक के चार और चक्कर लगाएगा इसे चक्कर लगाएगा तो इसका एक वो आएगा चुम्ब की आगून चुम्ब की आगून तो इसमें चुम्ब की आगून आ जाएगा रचुम्ब की आगून को किसे डिनोट करते हैं M से समझ मैं ही बात हूँ तो प्रतेक पदार्थ के अंदर चुम्ब की आगून उत्पन्न होता है, और जब आप इसको किसी बाई चुम्ब की छेत्र में रखोगे, तो होता क्या है तो इसमें बहुत सारे परमानू है, सबका अपना अपना एक चुम्ब की आगून है, तो मान लीजिए ये कोई परमान के दिशा होगी और सुरुवात में यह किस तरह पड़े हुए होंगे सारे याद रिची ग्रूप से जब कोई बार से कोई भी चुम्बक के छेत्र आपने हाँ मतलब बीज इकोस्ट्र क्या है जी रो आपने भार से कोई चुम्बक के छेत्र नहीं लगा रखा याद करो ऐसी थियोरी का पड़ी थी पैरावधुत पडार्थ उसमें वहां लगाते थे विद्धुत छेत्र यहां लगाते हैं चुम्बक के छेत्र जब किसी पडार्थ कोई भी नेट चुम्बक के आगुण नहीं था समझ भाया पडार्थ का नेट चुम्बक के आगुण यह Net Mnet Mnet कितना है जी रो यह वाले को कोई यह वाला काट देगा इस तरफ वाला जो सब overall कितना हो जाता था जी रो लेकिन आप क्या करोगे जब इस पडार्थ को किसी ब आये चुम्बा के छेत्र देखो क्या सवाला मान लीजे ये कोई चुम्बा के छेत्र ऐसा और आपने इस पदार्थ को चुम्बा के छेत्र में रख दिया तो ये इदर मूँ कर राखाता ना जिस दिदूर ने यह घूम कर चुम्ब के चेतर की दिसा में आगा याद करो यह सब दिधूर हो है सारे यह सारे चोटे की चोटे चुम्ब की आगून है आगून का मतलब चुम्ब की दिधूर बन गए यह सब वावेदू दिधूर होता था या चुम्ब की दिधूर हो है और ये इसका दिधूर आगून है चाहिए दिधूर आगून कहे दो चुम्ब की आगून कहे दो एक ही बात है ये इसका चुम्ब की आगून है और ये भी गूम करके इधर आ जाएगा ऐसा सब सारे दिधूर इस तरह एड़ेस्ट हो जाएंगे तो इस पदार्थ में एक नेट चुम्ब की ये आगूण उत्पन होगा, जो पहले कितना हुआ करता था? जीरो, अब किसी पदार्थ के अंदर जो एकांक आयतन में उत्पन होने वाला नेट जो चुम्ब की आगूण होता है, उसी को कहते हैं चुम्ब कंती वरता, किसी पदार्थ के एकांक आयतन में उत्पस्थित नेट चुम्ब की आगूण ही उस पदार्थ की चुम्ब कंती वरता का दो, समझ माया, मेरे को चुम्ब कंती वरता का मातरक बता दो, और इसको आई से दिनोट करेंगे, आई पराबार आ जाएगा, एम नेट वेक्टर, बटे में आ जाएगा, आयतन, मेरे को M का मातरक बताओ, M का मातरक, N I होता है, याद है N I, I into A, एम पर इन्टू मिटरी स्क्वाइर, आयतन, बोलो, मीटर क्यूब, मीटरी स्क्वाइर से एक कट जाएगा, बच जाएगा, मेरे पास I बढ़ाबर, एम पर परती, मिटर, याद रखना है, केलियर, यह मातरक अभी लिखाओंगा मैं, ठीक है, आप इसका फटापट मेरे को वो बता दीजिये, dimensions, विमाई, विमाई तो simple है, M0, अचा यह मीटर है, देखो, minus 1, याद है, T0, समझ माई है, विमाई होगी, dimensions होगी, clear है, यह सारी चीजे, यह आपका isolated चीज होगी, आप आपका उसरी यह क्या दरसाती है, मतलब, यह किसी पदार्थ के अंदर, चुम्बकतू के गुण का उत्पन होने को दरसाती है, तो किसी पदार्थ को चुम्बकित करने के लिए, जिस बारी चेतर में उसको रखा जाता है, उस बारी चेतर को कहते है, चुम्बकन चेतर, समझ माया, अब मान लीजिए चुम्बक ये छेत्र बी नोट में रखा जाता है और ये किसमें रखने की कोशिस कर रहे है निर्वात तो उस जगह का चुम्बकन छेत्र कहलाएगा H पराबर बी नोट अपोन दू नोट ये याद करना पड़ेगा H को कहते है कौन सा छेत्र? ये चुम्बकन छेत्र लगाया है बी नोट किसी पदार्थ को चुम्बकित करने के लिए बी नोट में मूणोट का बाग दे दो उसको बाग देने के बाद वो क्या बनता है चुम्बकन छेत्र तो निर्वात में चुम्बकन छेत्र क्या होता है निर्वात में चुम्बकन छेत्र होता है उस जगह पर चुम्बकन छेत्र बटे म्यूनोट उस जगह पर चुम्बकन छेत्र बटे म्यूनोट वो कहलाएगा निर्वात का चुम्बकन छेत्र ज्यान से देगो यह है चुम्बकन छेत्र यह है चुम्बकन छेत्र समझ मैं है चुंबग ये चेत्र में म्यूनोट का बाग देंगे तो चुंबगन चेत्र बनता है क्लियर होरी बात आप इसका मात्रक बता देंगे इसका मात्रक नहीं आता है कैसे निकालोगे कैसे आएगा बी बराबर क्या हो ददयाद करो चुंबग के लिए नहीं होता मेरे को बी नोट अपोन म्यूनोट की भी मा निकालने में कह देता हूँ निर्वात में यूथपन हो रहा ही अरे निर्वात ही तो ले रहे हैं तो ये निर्वात में ही तो है मेरे को बी नोट में म्यूनोट का बाग दे दो यहां से बी नोट में म्यू नोट को नीच ले जाओ ठीक है तो बचेगा केवल M और R क्यूब बस ये सुत्र नहीं आता है चुम्बक के कहाँ पर चुम्बक के छेत रहे है चुम्बक के कहाँ पर चुम्बक के छेत रहे है अक्स पर तो मैं निर्वात की बात कर रहा हूँ आ निर्वात है तो मैं ले लेता हूँ बी नोट का मतलल में निर्वात में चुम्बक के छेत रहे है मुनोट आपको पताईए 4pi 2m M है उसका चुंबकिये न हे स क्यूंक Q K है दूरी है अम मेरे को प्रतAmु आपन मुनोट का मात्रे करना है तो मैं बीनोट अपन मूनोट बना लूँ जा न यही से महीं नहीं से नीचे है दूगा न यहां समझ माया बेश दिया तो इधर क्या बचा केवल दो का कोई मातरक नहीं होता फोर पाई का कोई मातरक नहीं होता तो M upon R cube जो होगा वही मातरक होगा इसका M का मातरक कौन होता है M का मातरक टेस्ट लो होता है N I amper into इसके बाद आजाता है चुम्बकंती वरता इसके बाद क्या आजाता है चुम्बकंती वरता हो गई चुम्बक यह परवरती चुम्बक क्या परवरती कुछ नहीं होता है I समानुपाति होता है H के दोनों लिखवा दी अभी अभी बता है समानुपाति के चननता होगे I equals to आता है XS या ZETA भी बोलता है I बोल देते गई bung परवर्ति का कौनसी परवर्ति की प्लिए लेां से यह आई का मात्रक जो होता है वही मात्रक श का होता है यह आप भी बताया था की इसका कोई मात te Brittany हmäß होता है.. विमाहीन विमाहीन होता कि यूद है... परती चुमब के पदाओ ऐसका मान नेगेटिव होता है. आगे लिखोँ हूँ ठीक है। यह आज के लिए काफिया दो लाइने लिखे लो पास मिनिट है पास मिनिट में दो लाइने झाल झाल